So hello friends, welcome back to in this video. So आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि इसके पहले जितने भी क्लासेस हमने कर लिया था उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। तो लगभग 24 क्वेश्चन हैं एंड कुछ क्वेश्चन नए भी हैं, कुछ क्वेश्चन वो हैं जो पिछली क्लास में हमने कर लिया था एंड वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो एक प्रकार से आप बोल सकते हो ये रिवीजन क्लास है, सभी को अच्छे से देखना है क्योंकि इसके पहले जितने भी हमने क्लास किया है लगभग 16 के आसपास है प्रिपरेशन से रिलेटेड क्लास किया है। तो यार वो फिर जितनी भी क्लासेस हैं उनमें से जो जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं वो क्वेश्चन इसमें है एंड अगर कोई कोई भी क्वेश्चन छूट गया है तो वो सब तो क्लास वैसे भी देखनी है, यहाँ पर जस्ट आपको रिवीजन के लिए मैं बता रहा हूँ। एंड एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। इसकी पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना होगा, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, लेकिन आंसर के लिए आपको क्वेश्चन देख मतलब वीडियो देखनी पड़ेगी। एक और चीज़, हमने अपने टेलीग्राम पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी प्रोवाइड कर दिया करा है b.ed का एंड उसके बाद साथ ही साथ LLB का भी प्रोवाइड किया है। एंड आज कुछ क्वेश्चन एंड आज फिर से मैं कुछ क्वेश्चन शेयर करने वाला हूँ, ठीक है, पीडीएफ के फॉर्म में, तो जिसमें इंग्लिश मीडियम में होगा टोटल जो आज मैं शेयर करने वाला हूँ, हिंदी मीडियम वाला नहीं है, इंग्लिश मीडियम का है, जिसमें सभी के सभी क्वेश्चन है। मेंटल एबिलिटी टेस्ट, रीजनिंग है, general knowledge है, जनरल अवेयरनेस है, ठीक है, हिंदी है, हिंदी नहीं है भाई फ्रेंड्स, इंग्लिश है, ठीक है। तो यार आई होप आप पहले वाली क्लासें देख लिए होंगे, अगर नहीं देखा है तो प्लीज़ देख लेना, उसकी भी लिंक आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी या फिर चैनल को सब्सक्राइब करके जाकर देख सकते हो। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस क्लास को। कथकली किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? केरल का, तमिलनाडु का, आंध्र प्रदेश का, कर्नाटक का। देखो भाई, जो बच्चे थोड़ा सा जैसे बीच में ऐड होते हैं तो वो सोचते हैं कि वही क्वेश्चन फिर से करा रहे हैं, तो वो पहले वीडियो को फिर से शुरू से देखकर तो पता चलेगा उनको, ठीक है, कि मैं क्या कर रहा हूँ अभी। तो ये है भैया केरल का, ठीक है, केरल का ये शास्त्रीय नृत्य है। केरल कहाँ का राज्य है? केरल भारत के दक्षिण, दक्षिण भारत का एक राज्य है, ठीक है। एंड सबसे ज़्यादा भारत में जो साक्षरता दर है वो कहाँ पर है? तो सबसे ज़्यादा साक्षरता दर भारत में केरल में ही है, मतलब केरल के लोग सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है कि भारत में वर्तमान में कितने विश्व विरासत स्थल हैं? 40 है, उनतालीस है, इकतालीस है, अड़तीस है। विश्व विरासत स्थल होता है भैया यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज, जो कि भैया यहाँ पर वो स्थल को किया जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा ऐतिहासिक होते हैं, काफ़ी ज़्यादा नए होते, मतलब नए इस टाइप से नहीं, यूनिक होते हैं, ऐतिहासिक होते हैं, उनको रख दिया जाता है उसमें विश्व विरासत स्थल में। एंड उन, वो जैसे नेक्स्ट यहाँ पर अगर हम बात करें इसके राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स क्वेश्चन अरे ऑप्शन नंबर ए 40। अ, कितने प्राकृतिक हैं? तो भैया इसमें 7 प्राकृतिक हैं। प्राकृतिक मतलब जो नेचर द्वारा फॉर्म किए गए हैं। एंड सांस्कृतिक कितने हैं? तो 32 हैं। एंड मिश्रित कितने हैं? 1 है। तो एक जो है वो मिश्रित है, बाकी 32 जो है वो कैसा है? सांस्कृतिक है, ठीक है।
कल्चरल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यक्षगान किस राज्य का नृत्य है? कर्नाटक का, आंध्र प्रदेश का, तमिलनाडु का, मध्य प्रदेश का। तो यक्षगान कर्नाटक का नृत्य है। देखो भाई नृत्य से क्वेश्चन आते हैं, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आज के जितने भी क्वेश्चन हैं सभी के सभी क्वेश्चन वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कल b.ed वालों का एग्जाम है एंड MA वालों का एग्जाम है, तो प्लीज़ देख लेना सभी लोग, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। आपके एग्जाम में तो पूछा ही पूछा जा सकता है यहाँ से क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है, कह रहा है कि अजंता की गुफाएं किस राज्य में पड़ती हैं। आप सभी को बताना है अजंता की गुफाएं किस राज्य में पड़ती हैं। ये क्वेश्चन मैंने कराया है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या फिर गुजरात। तो ये पड़ता है भैया महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में, ठीक है। महाराष्ट्र के यहाँ पर कहीं ऐसे महाराष्ट्र पड़ता है, ठीक है, तो महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में ये पड़ता है, ठीक है। महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में पड़ता है क्या? अजंता की गुफाएं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किसने बनवाया था? राष्ट्रकूट वंशों ने बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है कि भारत के पूर्वी तट को क्या बोला जाता है। देखो भाई इस क्वेश्चन में पहले मैंने बोला था, कंफ्यूजन था, लेकिन अभी क्लियर हो गया है। तो भारत के पूर्वी तट को क्या बोला जाता है? ये अगर हम बना दें तो ये होता है north east, sorry north south east and west. तो अगर हम बात करें कि क्या बोला जाता है पूर्वी तट को, तो इसको बोला जाता है कोरोमंडल का तट एंड इसको बोला जाता है मालाबार का तट। कोरोमंडल का तट यहाँ तमिलनाडु से लेकर भैया होता है कहाँ तक? पश्चिम बंगाल तक होता है। एंड कितने विड्थ तक लिया जाता है, तो इसकी औसत जो चौड़ाई ली जाती है वो 120 किलोमीटर ली जाती है, 120 किलोमीटर चौड़ाई ली जाती है। पश्चिम बंगाल तक जाता है, कहाँ से? मतलब तमिलनाडु से, ठीक है। तमिलनाडु का प्रसिद्ध शहर क्या है प्लीज़ बता देना। एंड जो भाई अभी जुड़ रहे हैं मैं उनको फिर से बता दूं, ये रिवीजन क्लास है, इसके पहले जितनी भी क्लासेस हमने किया था उसका रिवाइज हम करने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है, question number six and very most important question है। कह रहे कि भूदान आंदोलन किसने शुरू किया था? वल्लभ भाई पटेल ने, विनोबा भावे ने, राम मनोहर लोहिया ने, फिर महात्मा गांधी ने। तो शुरू किया था किसने भैया? विनोबा भावे ने। देखो भूदान आंदोलन अगर आपको नहीं समझ में आ रहा कि भूदान आंदोलन आखिर में है क्या, तो मैं बता देता हूँ क्या है। जैसे जो भूमि रिफॉर्म आई थी, मतलब ज़मीन रिफॉर्म आई थी, जिसमें जो ज़मींदारों से ज़मीन लेकर एंड बांटना था, कुछ इस तरीके का कार्य थे। तो ये भूदान आंदोलन इसलिए लेकर आए थे कि ये केवल सरकारी कार्यों तक ही सीमित ना रह जाए, इसको निजी पर भी मतलब अप्लाई किया जाए, जैसे खुद से भी इसको रिफॉर्म किया जाए अपने आप से। जिसके पास ज़्यादा है वो दान कर दे, जिसके पास नहीं है उसको दे दे, कुछ इस तरीके से, ठीक है। एंड कब शुरू हुआ था? तो उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू हो गया था, ये भी पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि स्वदेशी आंदोलन किस वर्ष में शुरू हुआ था? आप सभी को बताना है भैया स्वदेशी आंदोलन किस वर्ष में शुरू किया गया था? 1905 में, सॉरी चार में, 1905 में, उन्नीस सौ उनतीस में, 1921 में। तो स्वदेशी आंदोलन की अगर हम बात करें तो ये शुरू हुआ था 4 अगस्त 1905 को, जिसमें ये फ्रेंड्स मतलब विदेशी वस्तुओं का त्याग करके स्वदेशी वस्तुओं की तरफ चले गए। एंड कहाँ से शुरू हुआ था? तो कोलकाता से शुरू हुआ था, ठीक है। मैनचेस्टर पता होगा आप लोगों को, वहीं से कपड़े बनकर आते थे एंड भारत में बिकते थे, मतलब वहीं से सब कुछ आता था बन के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तृतीय गोल मेज सम्मेलन कब आयोजित हुआ? ये नया क्वेश्चन है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआईपी क्वेश्चन है। वैसे तीन गोल मेज सम्मेलन हुए हैं, प्रथम, द्वितीय, तृतीय। तो तृतीय मैं बता रहा हूँ, प्रथम आप सभी को बताना है। अगर हम बात करें कि तृतीय गोल मेज सम्मेलन कब हुआ था, तो ये हुआ था भैया 1932 में, ठीक है, 1932 में हुआ था। कब से कब तक था? 17 नवंबर से 24 दिसंबर तक था। 17 नवंबर से 24 दिसंबर तक 1932 में हुआ था तृतीय गोलमेज सम्मेलन। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है, इंडिका के लेखक कौन है? इंडिका के लेखक कौन है? इंडिका पुस्तक है, ये मैंने अपनी पिछली वीडियो में हालांकि कराया नहीं है, लेकिन बता दिया था कि इसके लेखक कौन है, तो आपको सभी को बताना है कि मेगस्थनीज हैं, कालिदास हैं, शूद्रक हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं। इंडिका के लेखक है फ्रेंड्स मेगस्थनीज। कब लिखा गया था? लगभग आज से, आज से लगभग 2400 साल पहले, ठीक है, लगभग 200 बीसी के आसपास, सॉरी हाँ बीसी बीसी, ठीक है, तो लगभग 290 बीसी के आसपास लिखा गया था मेगा ये भैया इंडिका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है, कह रहा है कि विश्व का सबसे बड़ा आइसलैंड कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा आइसलैंड कौन सा है? अगर आप सभी को इसके क्वेश्चन के आंसर पता है एंड आपको लग रहा है कि क्वेश्चन रिपीटेबल है तो प्लीज़ आप एक बार देख लीजिए, एंड अगर आप कंफर्म हो तो प्लीज़ आप इसके पहले वाली भी वीडियोस देख लीजिए, ठीक है ना, क्योंकि आज मैं केवल और केवल रिवाइज करने वाला हूँ, तो कुछ क्वेश्चन आपको नहीं मिलेंगे, बाकी जो पिछली क्लासेस हैं उनके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। तो अगर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानना है तो प्लीज़ मोस्ट वेलकम. इसमें लगभग 24 क्वेश्चन है, तो टेंथ क्वेश्चन पर हम पहुंचे हैं। विश्व का सबसे बड़ा आइसलैंड कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया है, ग्रीनलैंड है, न्यूजीलैंड है, इंग्लैंड है। तो विश्व का सबसे बड़ा जो आइसलैंड है फ्रेंड्स वो है ग्रीनलैंड। इस पर जो कब्जा है वो डेनमार्क का आप बोल सकते हो, और आर्कटिक एंड अटलांटिक महासागर के महासागर में पड़ता है ग्रीनलैंड, ठीक है। तो डेनमार्क मतलब का इस पर कब्जा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि सूर्य के सबसे निकट ग्रह कौन सा है? शुक्र है, शनि है, मंगल है, इनमें से कोई नहीं है। तो अगर हम बात करें भैया सूर्य के सबसे निकट ग्रह, ये क्वेश्चन भी मैंने कराया था, चलिए फटाफट से बता दीजिए कौन सा है। तो इनमें से कोई नहीं होगा, क्यों? क्योंकि हम सबको पता भी है सूर्य के सबसे निकट ग्रह बुध है एंड उसके बाद शुक्र है, सबसे गर्म ग्रह जो है वो भी शुक्र ही है, ठीक है। अच्छा, चौथे नंबर पर कौन सा ग्रह है प्लीज़ बता देना आप सभी लोग।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है, कह रहे कि बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? जो भारत के आसपास के देश होते हैं उनके उनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अच्छा मान लीजिए अगर एग्जाम में आ गया नेपाल की मुद्रा क्या है, तो आप बोलोगे ये क्वेश्चन तो मैंने कराया ही नहीं है। भाई मैंने ये क्वेश्चन लगभग दो से तीन बार आपको बता दिया है ऐसे, ठीक है। तो जो मैं बोलता हूँ वो भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? रुपया है, टका है, रियाल है, इनमें से कोई नहीं। तो वो भैया कौन सा? टका, ठीक है। तो बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? टका है, आप सभी को ध्यान रखना है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल वंश की स्थापना कब हुई थी? आप सभी को बताना है। मुगल वंश की स्थापना 1526 में, 1527 में, 1500 में, 1556 में। तो अगर हम बात करें मुगल वंश की स्थापना कब हुई थी, तो 1526 में हुई थी। एंड मुगल वंश का जो मतलब सेकेंड बार एस्टेब्लिशमेंट हुआ था वो होता 1556 में, ठीक है, दोबारा स्थापना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 14, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? 1556 ईस्वी में, 1527 ईस्वी में, 1526 ईस्वी में, इनमें से कोई नहीं। तो पानीपत का प्रथम युद्ध भी 1556 ईस्वी में हुआ था भैया। ये भी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इब्राहिम लोदी एंड बाबर के बीच में हुआ था, जिसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा करके पा, पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ एंड बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा दिया एंड वहीं पर मुगल मुगल की स्थापना हो गई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 15 है, सॉरी 14, हाँ 15 है। कह रहा कि विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? यहाँ पर अभी मैंने दो क्वेश्चन लेकर आया हूँ मैं यहाँ पर, एक तो लंबी नदी है, एक बड़ी नदी है। तो विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है भैया? अमेजन है, नील है, गंगा है, ब्रह्मपुत्र है। तो वो है अमेजन। देखो बड़ी से मतलब होता है कि कितना डिस्चार्ज लेकर जा रही है, डिस्चार्ज मतलब कि कितना पानी एक साथ में कैरी कर रही है, उसको बोलते हैं बड़ी। एंड कितनी लंबी, तो लंबी तो आपको पता ही है कि डिस्टेंस जितना ज़्यादा ट्रैवल करे। तो अमेजन कहाँ पर है? अमेजन है दक्षिण अमेरिका के क्षेत्र में आती है, ठीक है, अमेजन के जंगल में वहीं पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहाँ पर भैया कोबरा पाया जाता है, ठीक है, वहीं अमेजन में बहुत ज़्यादा पाया जाता है, अमेजन में ही पाया पाया ही जाता है। विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? चलो भाई यहाँ पर आ गया, अभी आपको डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो विश्व की सबसे लंबी नदी अगर हम बात करें तो नील नदी है, ठीक है, जो कि दक्षिण अफ्रीका में है, ये लंबी है, ठीक है। कंपैरिजन करें अगर तो जैसे मान लीजिए ये है अमेजन तो ये है नील, ठीक है, तो ये कितनी वाइड है, चौड़ी है, एंड ये कितनी पतली है, मतलब इसके अकॉर्डिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आप सभी के सामने 17 है। एंड यार एक फिर से रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। कल आप लोगों के बीएड के एग्जाम है, MA के एग्जाम है, तो आपके एग्जाम में डेफिनेटली क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। एंड इन सबके पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना है। इसके पहले जितनी भी क्लासेस हुई हैं उन सब की पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी एंड साथ साथ प्रीवियस ईयर भी मिल जाएगा। तो प्लीज़ टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। एंड चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब करना ही करना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? थार, सहारा, ग्रेट विक्टो ग्रेट डेजर्ट या फिर ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल। तो हम सभी को पता है भाई, हमने बचपन में ही पढ़ा है थार, सहारा, ठीक है। तो जो सहारा होता है वो विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है। भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? थार है, जो कि कहाँ पर है? राजस्थान में है, हरियाणा में है, कुछ क्षेत्र दिल्ली में है, कुछ क्षेत्र गुजरात में भी है एंड पंजाब में भी थोड़ा बहुत क्षेत्र आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है, कह रहा है कि चार मीनार कहाँ पर स्थित है? चार मीनार आपने बहुत बार सुना होगा, चार मीनार कहाँ पर स्थित है? गुलमर्ग में, इंदौर में, हैदराबाद में, भोपाल में। तो अगर बात करें चार मीनार की तो वो भैया दक्षिण भारत का एक प्रदेश है तेलंगाना, जिसकी राजधानी है हैदराबाद, या फिर एक शहर है हैदराबाद बोल सकते हो। तो हैदराबाद में स्थित है क्या? चार मीनार है, ठीक है। कब बना था? पंद्रह सौ इक्यावन के आसपास बना था। आप सभी को बताना है कि भैया इसको किसने बनवाया था चार मीनार को, ठीक है। अभी मैंने हिंट दे दिया कि पंद्रह सौ इक्यावन के आसपास बना है, तो आप सभी को बताना है किसने बनवाया था। नरम दल और गरम दल किस अधिवेशन में अलग हुए थे? नरम दल एंड गरम दल दो दल थे, किस अधिवेशन में अलग हुए थे? दल मतलब ये स्वतंत्रता स्वतंत्रता से संग्रामी थे, मतलब स्वतंत्रता के लिए लड़ाई लड़ते थे। लखनऊ का अधिवेशन, सूरत का अधिवेशन, पंजाब का अधिवेशन, मुंबई का अधिवेशन, तो ये भैया अलग हो गए थे किसमें? सूरत के अधिवेशन में, ठीक है। कब? तो ये अलग हो गए थे सूरत के अधिवेशन में उन्नीस सौ सात में, ठीक है। आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा। नरम दल गरम दल, इन दोनों में से बता देना कि कौन चाहता था कि वंदे मातरम राष्ट्रीय गान बने और कौन चाहता था कि जनगण मन राष्ट्रीय गान बने, प्लीज बता देना। मीराबाई चानू किस खेल से संबंधित है? थोड़ा सा खेल से रिलेटेड क्वेश्चन है। एंड एक भाई बोल रहे थे कि करंट अफेयर का क्वेश्चन आप करा दो, तो क्या आप सभी लोग करंट अफेयर के क्वेश्चन चाहते हो? प्लीज़ बता देना, मैं आप लोगों के लिए लेकर आ जाऊंगा करंट अफेयर के क्वेश्चन। मीराबाई चानू किस खेल से संबंधित है? वेट लिफ्टिंग से, तैराक से, कुश्ती से या फिर मुक्केबाजी से? तो वेट लिफ्टिंग से संबंधित है, माने कि भार उठाने से, ठीक है। एंड हाल ही में इन्होंने दो हज़ार इक्कीस में हुआ ओलंपिक में सिल्वर मेडल भी जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीबू पीवी सिंधु किस खेल से संबंधित है? तो पीवी सिंधु भैया बैडमिंटन से संबंधित हैं यार, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं फॉर इंडिया, ठीक है। ओलंपिक में दो दो बार मेडल जीत चुकी हैं, हालांकि गोल्ड नहीं जीत पाई हैं, तो बैडमिंटन से संबंधित हैं, ठीक है, पीवी सिंधु। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा है कि सिल्वर में ओलंपिक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? पीवी सिंधु, कर्णम मल्लेश्वरी, मीराबाई चानू, इनमें से कोई नहीं। तो सिल्वर जीतने वाली सबसे पहली भारतीय महिला मीराबाई चानू है। अच्छा, मुझे इस क्वेश्चन में डाउट हो रहा है पीवी सिंधु है कि मीराबाई चानू है। कर्णम मल्लेश्वरी तो सबसे पहली भारतीय महिला जिन्होंने कोई मेडल जीता है, वो कांस्य पदक था, कांस्य पदक था। लेकिन यार सिल्वर वैसे तो मीराबाई चानू ही हैं, लेकिन फिर से अगेन मुझे कंफ्यूजन थोड़ा सा हो रहा है, तो आप क्लियर करिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू को कि फर्स्ट होगा या फिर थर्ड होगा। वैसे थर्ड ही होगा, बट आप क्लियर जरूर करिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है कि पहली भारतीय महिला जिसने ओलंपिक में दो पदक जीते हैं, तो वो कौन सी महिला है जिसने ओलंपिक में दो पदक जीते हैं? तो पीवी सिंधु जी हैं जिन्होंने ओलंपिक में दो पदक जीता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है, किस राज्य में सबसे ज़्यादा राज्यसभा की सीट है? चलो भैया, किस राज्य में से सबसे ज़्यादा राज्यसभा की सीट है? हम सबको पता है उत्तर प्रदेश की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है, तो जनसंख्या जिस प्रदेश की सबसे ज़्यादा है वहीं लोकसभा की सीट, राज्यसभा की सीट भी सबसे ज़्यादा होगी। एक्चुअली लोकसभा की सीट भी सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में है, राज्यसभा की भी है, विधानसभा की भी है, विधान परिषद की भी है, ठीक है, जिले भी सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में है, तो उत्तर प्रदेश इसका राइट आंसर हो जाएगा। आज के वीडियो में रखते हैं इतना ही। आज के रिवीजन क्लास आई होप आप सभी को अच्छा लगा होगा। इन सभी के पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। एक और क्वेश्चन है, वित्त आयोग किस अनुच्छेद से संबंधित है, इसका आपको आंसर देना है। वैसे मैं बता ही देता हूँ, दो सौ अस्सी अनुच्छेद दो सौ अस्सी का एक है, ठीक है, दो सौ अस्सी का एक है। तो पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए फ्रेंड्स, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, प्रीवियस ईयर भी आपको मिल जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।